<clears throat> देखिए River-Boat problem कहिए, River-Swimmer problem कहिए, Aeroplane-Wind problem कहिए, बात वही है। तो जैसे हवा चलती है वैसे पानी बहता है, जैसे पानी में बोट चलती है वैसे हवा में एरोप्लेन चलता है, तो कॉन्सेप्ट वही लगेगा इसमें। समझने की कोशिश करिएगा। जैसे मान लिया ये एक नदी है, ठीक, नदी का हमने किनारे बना दिए और नदी का फ्लो जो है ना, वेलोसिटी ऑफ River, उसकी वैल्यू कुल ले लो। जैसे हमने लेकर लेकर रखी है three metre, three kilometre per hour, मान लिया थ्री किलोमीटर पर आवर है, ज़रा ध्यान से समझिएगा, ठीक है। और एक बोट्समैन इस River के अंदर आता है और नहीं, वेलोसिटी ऑफ River क्या है, थ्री किलोमीटर। मैं वन डायमेंशन पर डायग्राम बनाया हमने, मैं वन डायमेंशन की बात कर रहा हूँ, ठीक है। और एक बोटमैन इसके अंदर आता है और इसकी स्पीड हम ले लेते हैं five kilometre per hour, five kilometre per hour. अब बताइए, अगर बोट्समैन इस River के अंदर आएगा, ये बोट्समैन है, तो वो किस स्पीड से चलेगा, उसकी बोट किस स्पीड चलेगी? हम्म, आप केवल बोट को डाल दीजिए, नदी में डाल दीजिए, चलाइए नहीं, चलेगी कि रख, पड़ी रहेगी? चलेगी ना। और यहाँ तो बोट चल भी रही है भाई, बोट की स्पीड भी है ना, तो इसका मतलब हाँ ये एट किलोमीटर पर आवर है भाई, यही थोड़ा लफड़ा है, ध्यान से समझिएगा, ठीक है। अच्छा, अगर ये, ये जो स्पीड होती है उसको डाउन स्ट्रीम कहते हैं, नदी के साथ चलने को क्या कहते हैं, डाउन स्ट्रीम। और अगर यही बोट नदी के अपोजिट जा रही होती तो क्या स्पीड होती है, टू किलोमीटर पर आवर, सही कह रहा हूँ ना। ये स्पीड किसकी है, बोट की है। कौन देख रहा है? अच्छा, River देख रही है। अरे मेरे बेटे चल रहे हो, गंगा मैया देख रही है। बोट ही अपनी स्पीड देखेगी, आप अपने रेस्प-, अपने रेस्पेक्ट में तो स्टेशनरी रहोगे। एक्चुअली इस स्पीड को दो जगह से हम देख सकते हैं, ध्यान समझिएगा। एक आदमी एक River में ही बैठा हुआ है, वो भी देख सकता है इसको, और एक आदमी ग्राउंड पे देख, देख रहा है खड़े खड़े, ठीक है। यानी ये एक मैन है जो कहाँ पर है, ग्राउंड में है, और स्पीड उसकी क्या है, ज़ीरो। और एक ये मैन है जो River में है, उसकी स्पीड ज़ीरो नहीं होगी, वो ऑलरेडी बोट की, River की रफ्तार से वो चल रहा होगा ना, यानी उसकी स्पीड वो चले चाहे न चले, उसकी स्पीड थ्री किलोमीटर पर आवर रहेगी रहेगी, ठीक है। इस आदमी को ये बोट किस स्पीड से नजर आएगी, फाइव ही आएगी, जो इसकी रियल स्पीड है, ठीक है। और ये वाली नाव किस रफ्तार से नजर आएगी इसको, प्रैक्टिकली सोचिएगा, पाँच कहाँ से पाँच है तो थोड़ी चलेगा ना। देखो ध्यान से, ये आदमी ऐसे तीन की रफ्तार जा रहा है, नहीं नहीं आप सही पता अपने आप को चेंज करने जा रहे हो, आंसर चेंज कर दोगे। अगर ये बोट केवल रखी होती यहाँ पर और ये आदमी निकल जाता तो इस आदमी को क्या लगता कि बोट तीन की रफ्तार से पीछे गई है ना, और बोट दो की रफ्तार से पीछे जा भी रही है तो उसको क्या लगेगा, बोट पाँच की रफ्तार से जा रही पीछे। यानी कि बोट की रफ्तार अगर River से देखी जाए, ठीक है, तो एक्स का मतलब ये हो गया कि जो वेलोसिटी ऑफ बोट है ना, वो किसके रेस्पेक्ट में आप ले रहे हो, पाँच, River के रेस्पेक्ट में। यानी कि जो एक्चुअल स्पीड है उसकी, एक्चुअल स्पीड वो किसके रेस्पेक्ट में ली जा रही है, River के स्पीड रेस्पेक्ट में ली जा रही है, ठीक है, नहीं समझे? अच्छा, इस आदमी को क्या लग रहा है, इस आदमी को लग रहा है कि बोट पाँच की रफ्तार से चल रही है, क्योंकि ये अपने आप को क्या मान रहा है, स्टेशनरी, ठीक है। और यहां पर जो आदमी बैठा है वो उसको क्या लग रहा है, क्या रफ्तार दिखाई पड़ रही है, आठ। यानी कि velocity of boat with respect to ground जो हम ले रहे हैं तो कितनी नजर आ रही है, आठ किलोमीटर पर आ रही है। समझ में आई बात नहीं आई?
स्टेशनरी तो बोट भी है।
बोट स्टेशनरी तुमको क्या क्या ये वैल्यू हम ले रहे हैं?
अरे नहीं सर, आपने बोला नहीं था कि एक बार कि स्टेशनरी जो होता है, मतलब अगर ग्राउंड भी स्टेशनरी है, वहाँ से एट दिख रही है।
हम्म हम्म
सर आपने बताया कि ये वाला जो बीच वाली वो भी स्टेशनरी है, तो वहाँ।
हम एक एग्जाम्पल ले रहे थे, मैं जब इसकी, जब मैं नाव की बात कर रहा था कि नाव अपोजिट जा रही है तो किस स्पीड से इसको नजर आएगी, तो हमने कहा अगर नाव केवल रखी होती तभी इसको थ्री की रफ्तार से नजर आती, और नाव तो अपोजिट जा रही है दो की रफ्तार से, तो इसको पाँच की रफ्तार से नजर आएगी, ठीक है। यानी कि इस जो एक्चुअली में आपकी जो बोट की स्पीड है वो जो रियल आप दे रहे हो वैल्यू, वो किसकी रफ्त-, किसके रेस्पेक्ट में है, वो River के रेस्पेक्ट में है, ठीक है। और ग्राउंड के रेस्पेक्ट में वैल्यू चेंज हो जाएगी, ठीक है। तो पहले तो मतलब इस बाहर वाले आदमी को जो बोट नजर आ रही है वो किस रफ्तार से आ रही है, उसको क्या लग रहा है कि बोट आठ की रफ्तार से जा रही है, ठीक है। तो ये तो जनरल कॉन्सेप्ट हुआ जा करके। अब हम किसी नदी को पार करवा रहे हैं इसको, तो पार करने के दो तरीके हैं। देखो अभी तो जनरल कॉन्सेप्ट है कि किसके रेस्पेक्ट में क्या वेलोसिटी ली जाती है, इसको हल्का सा अपनी रफली नोट कर लीजिए। देखिए अब हम टू डायमेंशन की बात कर रहे हैं, यानी कि हम एक नाव नाविक को कह रहे हैं कि आप नदी पार करो। नदी दो तरीके से पार होती है। एक होता है कि नाविक सीधे जाना चाहता है, सीधे जाता है, जाना नहीं चाहता है, सीधे जाता है, लेकिन नद-, नदी उसको अपनी तरफ ले जाती है तो सीधे नहीं जा पाता, वो कहीं और जा कर के ऐसे रुकता है। और एक है होता है वो सीधे जाना चाहता है, सीधे जाता है लेकिन पहुंच नहीं पाता है, वो जहाँ न-, नदी ले जाती है वहाँ जाके रुकता है।
ठीक है। एक होता सीधे जाना चाहता है तो सीधे जाने के लिए वो इधर कहीं चलेगा, तब नदी ऐसे कहाँ खिसका खिसका के उधर सीधे लेके आएगी। तो दो तरीके से यहाँ प्रॉब्लम्स आएंगी, ठीक है। कैसे कंसेप्ट यूज होता है ज़रा समझिएगा। यहाँ एक रिलेटिव वेलोसिटी का कंसेप्ट है जो अक्सर स्टूडेंट को कंफ्यूज करता है। ज़रा ये नदी है, ठीक है, अगर हम कहें velocity of, velocity of boat with respect to river, ऐसा बोले हम, ठीक है, या हम कहें velocity of boat in still water, दोनों बातें सही हैं, स्टिल वाटर। तो velocity of boat with respect to river को ऐसे लिखेंगे, इसका मतलब क्या होता है, velocity of boat with respect to river बोला जाए या velocity of boat in still water बोला जाए, बात वही है, ठीक है। अब जरा समझिएगा, एक बोट्समैन है जो सीधे जाना जा रहा है, कोशिश कर रहा है जाने की, ए से लेकर के यहां पर जाने की कोशिश कर रहा है, कोशिश कर रहा है, ठीक है, और नदी ऑलरेडी फ्लो कर रही है, नदी की वेलोसिटी, वेलोसिटी ऑफ रिवर इस डायरेक्शन में है, ठीक है। अब बताइए क्या ये व्यक्ति यहां से यहां पहुंच पाएगा? उसने वेलोसिटी इस डायरेक्शन में अपने आप को दी, इसको क्या लिखा जाएगा, velocity of boat with respect to river, ऐसा लिखा जाएगा ना। River के रेस्पेक्ट में वेलोसिटी ऑफ बोट ये है,
सर River फ्लो कहाँ कर रही है?
इसी के अंदर दिखाएं क्या, ये देखो दिखाई गई है।
सर वो पहुंच ही नहीं
अब यानी कि वो इधर जाएगा और River इसको इधर ले जाएगी, तो यानी कि इस बोट की, अच्छा सुनिए, अगर ये बोट ना चल रही होती और River में डाल देते हम, ऐसे रख देते, तो क्या वो रखी रहती वहां पर, इधर की ओर भागती, यानी कि बोट को वेलोसिटी एक तो River दे रही है, ठीक है, और दूसरा वो उसकी खुद की वेलोसिटी है, तो यानी बोट के पास कितनी वेलोसिटी हो गई, दो, एक इधर की तरफ एक इधर की तरफ, तो बोट ना तो इधर जाएगी ना तो इधर जाएगी, एक नई डायरेक्शन में जाएगी, ठीक है, तो ये इधर जाएगी और यहां पर जाके कहीं रुक जाएगी, लगेगी जा करके, ठीक है। इस बोट को देख, देख कौन रहा है? अगर कोई आदमी इस नदी के अंदर से देख रहा है, ठीक है, ऐसे देख रहा है, तो वो इस आदमी को बोट किधर जाती हुई नजर आएगी?
इधर ही है।
इस आदमी को ऐसे ही नजर आएगी, ऐसे ही नजर आएगी। क्यों? देखिए उसका रीजन ये है, देखो ध्यान से, ये बोट सीधे जा रही है और आप ऐसे खड़े हुए हैं, अभी नदी बह नहीं रही है तो बोट चली जाएगी ना। अब बोट ऐसे जा रही है और आप भी ऐसे जा रहे हैं, ऐसे, मतलब बोट को River इधर ले जा रही है ना, और आप ये मान लेते हैं, मान लेते हैं इससे दो मीटर दूर आप हैं, मैं मान लेता हूँ कि ये बोट से आप दो मीटर दूर हैं, ठीक है। अब बोट इधर क्यों जा रही है? River की वजह से, और आप भी उधर ही जा रहे हैं। तो जिस स्पीड से बोट को River ले जाएगी उसी स्पीड से आपको ले जाएगी ऐसे। तो बोट और आपके बीच की रफ्तार डिस्टेंस कैसी रहेगी? इक्वल रहेगी। तो आपको क्या लगेगा? ऐसे। अब कैमरे में तो ऐसे आएगी नहीं, ऐसे जाएगी। मतलब बोट की स्पीड इस ग्राउंड अगर River से देखी जाएगी तो वैसी नजर आएगी जैसे जा रही है, ठीक है। लेकिन अगर ग्राउंड से देखेंगे हम, यहाँ पर कोई आदमी बैठा होगा, इसकी आंखें बना लेते हैं, अगर ग्राउंड से हम देखें इसको हम, तो इसको लगेगा इधर जा रही है। तो इसको एक्चुअली में बोट की स्पीड किधर दिखाई पड़ेगी? तो वो एक्चुअली में उसकी रियल स्पीड है, वेलोसिटी ऑफ बोट, ये जो नज़र आ रही है ग्राउंड से, क्योंकि किसी की स्पीड ग्राउंड से क्या होती है, वही तो रियल स्पीड होती है ना। तो velocity of boat with respect to ground क्या नजर आएगी? ये। और velocity of boat with respect to river क्या है? ये है। Relative velocity of boat with respect to river ये है, और ये वेलोसिटी ऑफ River है, ठीक है। अब साफ साफ दिख रहा है कि आप इसमें वी बी निकाल सकते हैं। अगर वेक्टर के हिसाब से देखो तो वेलोसिटी वेक्टर एडिशन क्या कहता है? दिस प्लस दिस बराबर दिस दिख रहा है आपको, यानी आपको दिख रहा है कि velocity of boat is equal to क्या है? Velocity of boat with respect to river plus velocity of river, यही तो दिख रहा है आपको। और प्रैक्टिकली भी समझ लीजिएगा, बोट को कितनी वेलोसिटी मिली हुई है? एक उसकी खुद की वेलोसिटी किसके रेस्पेक्ट में? River की, River के रेस्पेक्ट में, और दूसरी River की वेलोसिटी, दोनों, तो दोनों का सम ही तो आएगा ना। तो अगर आपको वेलोसिटी ऑफ बोट निकालना है तो ये फॉर्मूला दोनों को ऐड कर दिया जाएगा, ध्यान रखिएगा ये रियल स्पीड नहीं है, ये स्पीड उसको जो मिली है, लेकिन ग्राउंड से क्या नजर आएगा, ठीक है। तो रियल स्पीड आप समझ लीजिएगा, निकालने का तरीका क्या होता है, इनिशियल पॉइंट और फाइनल पॉइंट की डायरेक्शन को मिला दीजिए, उस दिशा में जो स्पीड मिलेगी वो रियल स्पीड होगी। अगर वेलोसिटी ऑफ बोट के बारे में बात करेंगे तो आप क्या कहेंगे, लाइन, मतलब अगर हम कहेंगे वेलोसिटी ऑफ बोट कैसे आप निकालेंगे, तो आप कहेंगे जिस वो डायरेक्शन जिसमें कि इनिशियल पोजीशन और फाइनल पोजीशन को आप मिला दिया जाए, तो वो डायरेक्शन जो मिलेगी वो उसकी रियल स्पीड होगी, क्योंकि ग्राउंड से जो व्यक्ति बैठा हुआ है उसको यही नजर आएगी बोट इधर से इधर गई है। तो कॉन्सेप्ट समझ में आया, इसका रिजल्ट ऐसे भी निकाल सकते हैं। और अगर आप वेक्टर डायग्राम में मैग्नीट्यूड लेना चाहें तो आपको दिख रहा है V B square is equal to V B R square plus V R square. तो अगर वी बी आर, अच्छा वैसे भी समझिएगा, अगर वी बी आर आप निकालते हैं वेक्टर के हिसाब से तो velocity of boat minus velocity of river होता है। Velocity of boat with respect to river का फॉर्मूला क्या होता है? Velocity of boat minus velocity of river. अगर इसको इधर ले आइए तो ये रिजल्ट आ जाएगा। तो यही तो वेक्टर के हिसाब से भी दिखा रहे हैं, रिलेटिव वेलोसिटी भी यही फॉर्मूला आपको दे रही है, ठीक है। तो एक तो ये कंसेप्ट है, इस डायग्राम को समझ लीजिएगा, ड्रॉ कर लीजिएगा। ये आपको सीखना है कि किधर रियल स्पीड उसकी होती है, किधर रिलेटिव स्पीड होती है, मतलब जिधर वो ट्राई कर रहा है जाने के लिए वो रिलेटिव स्पीड है, वो जाना किधर चाहता है, लेकिन जा पा रहा है। तो जिधर वो जा रहा है वो रियल स्पीड है, और जिधर जाना चाहता है वो उसकी रिलेटिव स्पीड है, ठीक है। अब उसका टाइम कितना उसने लिया, देखिए टाइम निकालते हैं। टाइम सुनिए ध्यान से, अगर यहाँ से यहाँ पहुँचा, जरा समझिएगा, और उसको दो घंटे लगे, तो हम क्या कहेंगे कि दो घंटे में देखो नदी क्रॉस कर गया। इधर देखिए भाई साहब, आप क्या कहेंगे कि दो घंटे में नदी क्रॉस कर गया, आप कहेंगे दो घंटे में यहाँ से यहाँ पहुँच गया। बात वही है भाई, जैसे आप, अ, प्रोजेक्टाइल पढ़ते थे तो बॉडी एक्स डायरेक्शन भी चलती थी, वाई भी चलती थी, एक रिजल्टेंट डायरेक्शन होती थी, लेकिन एक्स कंपोनेंट में भी आप वही टाइम लेते थे और वाई कंपोनेंट में वही टाइम लेते थे, तो ये टाइम भी वही होगा और ये टाइम भी वही होगा। तो अगर हमको टाइम निकालना हो टी वन मान लेते हैं, तो कौन सी आप डिस्टेंस ले रहे हैं, नदी की चौड़ाई ले रहे हैं ना, तो टाइम का फॉर्मूला क्या होता है, डिस्टेंस अपॉन वेलोसिटी। कौन सी वेलोसिटी, इस डायरेक्शन की वेलोसिटी, क्या माना है, वी बी आर, ठीक है। तो यानी कि डी अपान और वी बी आर की वैल्यू क्या निकल रही है, under root V B square minus V R square निकल रही है ना, वैल्यू के हिसाब से देखिए, V B square minus V R square, यानी velocity of boat with respect to ground का square minus velocity of river का स्क्वायर। ये समझ में आ गई बात। अब आपको ये हम दिखाना चाहते हैं कि इस तरीके से मोशन करने में उस, अ, बोट्समैन को टाइम कम लगा या ज़्यादा लगा, वो बाद में बात करेंगे, ठीक। अच्छा, अब कितने एंगल से वो इधर गया, अल्फा एंगल से गया, तो अगर टेन अल्फा निकालना होगा तो क्या निकालेंगे, V R upon V B R, ये निकाल लेंगे, ठीक है। अगर आपसे पूछें कि वो कितनी दूर जाके गिरा, कितनी दूर जाके गिरा, गिरा जा करके, एक्स निकालना है आपको, तो जरा देखिए ध्यान से, tan alpha V B upon V B R हो गया, हमने वेलोसिटी ली है ना, और अगर ये आप डिस्टेंस ले लेते तो टेन अल्फा आपका एक्स अपान डी हो जाता, बट डिस्टेंस के हिसाब से एक्स अपान डी हो जाता, और वेक्टर के हिसाब से V R upon V B R हो गया, तो ब-, वैल्यू तो सेम है ना दोनों की, तो दोनों को जब इक्वल कर देंगे x upon D is equal to V R upon V B R, तो एक्चुअली में इसमें एक्स निकल आएगा ना, V R upon V B R into D, तो ये मालूम हो जाएगा कि कितना वो ड्रिफ्ट हुआ, इसको ड्रिफ्टिंग कहा जाता है। क्या कहते हैं, ड्रिफ्ट, कितना ये ड्रिफ्ट हो गया किसी एक डायरेक्शन में। जैसे मान लीजिए आप यहाँ पर बैठे हुए हैं, ठीक है, और खूब धमा चौकड़ी मचा रहे हैं स्कूल में, लड़, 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 दौड़ दौड़ फिर यहाँ पहुँच गए, फिर दौड़, दौड़, फिर यहाँ पहुँच गए, और मान लीजिए यहाँ से दौड़े और यहाँ पहुँच गए, तो यहाँ पर इतना ड्रिफ्ट हो गए, तो इसको ड्रिफ्ट, ड्रिफ्टिंग कहा जाता है। जैसे इलेक्ट्रॉन चलते हैं तो जहाँ से चलते हैं और रो-, रोटेट के वहीं पे आ जाते हैं, तो जब बैटरी से हम जोड़ देते हैं ना, तो वहाँ से चल के वो वहाँ नहीं आते, थोड़ा सा एक आध सेंटीमीटर आगे चल पड़े जाते हैं, तो हम कहते हैं इलेक्ट्रॉन इतने सेंटीमीटर ड्रिफ्ट हो गया, इसको ड्रिफ्टिंग कहते हैं। तो ये हमने क्या लगाया, हमने कहा वो यहाँ से यहाँ सीधे जाता है, जाने की कोशिश करता है, पहुंचता यहाँ पर है, ठीक है। अब टाइम कितना लगा, ये पाथ शॉर्टेस्ट है इसका नहीं, पा-, पाथ शॉर्टेस्ट नहीं है, ये टाइम शॉर्टेस्ट लगा उसको। अब टाइम शॉर्टेस्ट कैसे हुआ, अजीब लग रहा है देखने से, अभी हम प्रूफ करके दिखाएंगे। अब हम उसको शॉर्टेस्ट पाथ में लेके चलते हैं, ठीक, नोट करिए, यानी ये शॉर्टेस्ट टाइम है, मिनिमम टाइम, शॉर्टेस्ट टाइम। अगर वो शॉर्टेस्ट टाइम से पहुंचना चाहता है तो वर्टिकली चलना शुरू करे, वो यहाँ पे जाके पहुं-, पहुंच जाएगा अपने आप, और टाइम उसको कम लगेगा। देखने से अजीब लग रहा है कि साहब ये तो आपने ऐसे चला दिया इसको। वो, अच्छा, अब आप पहले लिखिए फिर बाद में बात करते हैं। शॉर्टेस्ट टाइम थोड़ा सा लगता है कोई कपड़े उपड़े की लंबाई है, मिनिमम टाइम लिख दीजिएगा, है थोड़ा सा अजीब लग रहा है शॉर्टेस्ट टाइम, अंग्रेजी अंग्रेजी होती जैसे लिखो। अब मैं दूसरा तरीका देखता हूँ, इस टाइम को अलग नोट कर लीजिएगा, अभी हम इसको, इसका यूज़ करेंगे। डी टी वन बराबर D upon under root V B square minus V R square. अब देखो ध्यान से, दूसरा है कि वो परपेंडिकुलरली पहुंचना चाहता है, अपोजिट डायरेक्शन में पहुंचना चाहता है, तो क्या परपेंडिकुलर चलेगा, पहुंच जाएगा? वो बिल्कुल जहां से चल रहा है सामने वाले किनारे में डायरेक्ट पहुंचना चाहता है। ऐसे वो, ये नदी है, ये इसकी थिकनेस है, वो यहाँ पहुंचना चाहता है, ए से चलना चाहता है, बी पे पहुंचना चाहता है। तो अगर इधर चलना शुरू कर रहा है तो इधर पहुंच जाएगा। अब या तो जानबूझ के एक बड़े से भाले ले ले और नदी में से गाड़ दे, धीरे धीरे ऐसे ऐसे आगे बढ़े कि नदी उसको धक्का लेके जा ही नहीं लेने, वो एक अलग चीज़ है ना, फिर नदी में थोड़े चल रहे हो आप, नदी तो फ्लो में ले जाएगी ना। तो इसका मतलब आप इधर कहीं चलेंगे ना, इधर कहीं चलेंगे और नदी आपको ऐसे यहाँ पर ले जाएगी, नहीं समझे? मतलब जब आप यहाँ से यहाँ पहुँचेंगे नदी आपको यहाँ कर देगी, आप यहाँ पहुँचेंगे नदी आपको यहाँ कर देगी, तो नदी खिसकाती जाएगी, ठीक है। अब देखो ध्यान से, आप कहाँ से चले थे? ए से। कहाँ पहुँचे थे? बी से। चल किधर रहे थे? सी डायरेक्शन में। पाथ आप ये अडॉप्ट कर रहे हैं और पहुँच इधर रहे हैं, और हमने कहा जिधर पहुँच रहे हैं वो आपकी कौन सी वेलोसिटी होती है? वही आपकी वेलोसिटी होती है। जिधर चलना चाहते हैं वो कौन सी वेलोसिटी है? रिलेटिव वेलोसिटी है। यानी कि इधर जो स्पीड आपकी है, velocity of boat with respect to river आपने दी है, और ग्राउंड से जो देख रहा है आदमी वो आपकी ये वेलोसिटी देख रहा है, और रिवर की स्पीड ये है। डायग्राम समझ में आया कि नहीं आया? आया ना? तो यहाँ पर साफ साफ दिख रहा है, इधर देखिए, अ, डायग्राम तो ठीक दिख रहा है, पहले नोट कर लीजिए डायग्राम को, फिर बात किया जाए। हम मान लेते हैं कि वर्टिकल से अल्फा एंगल पर ये इधर की ओर जा रहा है, ठीक है। अब इसको दो तरीके से देखा जाता है, देखो ध्यान से। अब जैसे ये तो हमने वेक्टर बना दिया, कुछ लोग क्या करते हैं कि ये कहते हैं कि वेलोसिटी ऑफ बोट इधर की तरफ है, ठीक है, लेकिन बोट तो इधर जा रही है, तो वेलोसिटी ऑफ बोट का इधर एक कंपोनेंट है वी बी कॉस थीटा, इस वेलोसिटी से ये सीधे जा रहा है, बात वही हम भी कह रहे हैं, ठीक है। तो अगर हम कहें कि उसको टाइम कितना लगा यहाँ से यहाँ पहुँचने में, तो टाइम टी टू मान लो, तो टाइम क्या होता है, distance upon V B cos theta. Time बराबर क्या होता है, डिस्टेंस अपॉन वेलोसिटी होता है ना। अच्छा, पहले वाले में डिस्टेंस टाइम का फार्मूला क्या था, टी वन, टी वन क्या था, distance upon under root V, V B square minus V, V R square था ना। अब ज़रा, अरे एक मिनट भाई, देखिए वी बी, ज़रा ध्यान समझिएगा। <clears throat> अब हम दिखाना चाहते हैं कि ये वाला टाइम ज़्यादा है, ये वाला टाइम ज़्यादा है। देखने से क्या लग रहा है, ये तो शॉर्टकट पाथ जा रहा है, ये टाइम कम होना चाहिए, ठीक है। देखो डी को वी बी से डिवाइड करो और कॉस थीटा की वैल्यू तो वैसे वन से छोटी होती है, तो यानी कि जो वी बी है उसकी मैक्सिमम वैल्यू क्या होगी, वी बी रहेगी। मैक्सिमम कॉस की वैल्यू कितनी होती है, वन, तो अधिकतम ये वैल्यू कितनी आपको मिलेगी, वी बी। और इसमें वी बी में कुछ माइनस कर रहे हो, भाई वी बी स्क्वायर है ना, तो रूट भी लगा है ना, तो ये इसका डिनोमिनेटर छोटा है या इसका छोटा है, हम्म, इसका छोटा है ना, तो यानी ये वैल्यू कम होगी, ये वैल्यू उल्टा नहीं बोल रहे हैं आप, यहाँ वीबी में माइनस कर रहे हो कुछ, अरे ये तो रूट भी लगा है, अगर वीबी स्क्वायर करो तो रूट भी लगा हुआ है ना, उसको वीबी मानो। अगर आपसे एक मिनट, अगर आपसे कहा जाए ये कितने डिग्री का इक्वेशन है, तो आप कहें दो डिग्री का, और रूट लगाए तो कितने डिग्री का हो गया, एक डिग्री का, तो वीबी है ना, यहाँ वीबी है, बराबर हो गया। अब यहाँ वीबी में कुछ माइनस कर दिया आपने तो वैल्यू छोटी हो गई ना, इसका डिनोमिनेटर छोटा है और इसका बड़ा है, यानी ये वाला टाइम कम होगा ना, लेस देन टी टू। तो यानी कि अगर आप ऐसे चलते हैं और सीधे पहुँचते हैं तो आपका पाथ शॉर्टेस्ट है, लेकिन टाइम ज़्यादा लग रहा है, ठीक है। तो मिनिमम टाइम समझ में आ गया और मिनिमम पाथ समझ में आ गया, ठीक है, कोई दिक्कत। अगर आपसे पूछा जाए अल्फा, तो अल्फा लगा दो, आप वी बी आर लिखिएगा, इसे चेक करना पड़ेगा, कंपोनेंट फॉर्म में ना लिखिएगा, लेकिन कंपोनेंट फॉर्म सीखना पड़ेगा आपको। यहाँ पे अल्फा लिख लीजिएगा, क्योंकि मान लीजिए न्यूमेरिकल आ गया तो उसमें अल्फा अल्फा दिया है तो फिर लगना पड़ेगा ना। अच्छा, अगर वैल्यू आपको निकालनी हो तो इसमें दिख रहा है V B R square is equal to V R square plus V B square, इससे वैल्यू निकालोगे। अगर अल्फा निकालना हो तो tan alpha is equal to V R upon V B, तो अल्फा निकल आएगा tan inverse V R upon V B. समझ में आई बात नहीं आई?
तो ये शॉर्टकट तरीका है, वैसे तो बहुत डिटेल में भी इसको बताया जा सकता है बहुत ज़्यादा। जब आप जेई वगैरह तैयारी करेंगे तो फिर इसके अंदर लोग घुसेंगे, कोई कोई बोट के अंदर आदमी झांकेगा, कहो बोट के अंदर बक्सम को बंद कर दें, बक्सों चला दें, उनको खास बात नहीं है कि नहीं एक बक्सा बैठ रहा है बोट के अंदर और बक्सा भी चल रहा है, बक्से के अंदर चूहा वो भी चल रहा है, ले बोट चल रही है, बोट के अंदर बक्सा भी पहिया लगा चल रहा है, बक्से के अंदर चूहा चल रहा है, ले कहो चूहा किसी उसमें बंद है चूहेदानी में, और चूहेदानी भी चल रही है और चूहेदानी के अंदर चूहा भी चल रहा है, ले चूहा भी चल रहा है, चूहेदानी भी चल रही है, बक्सा भी चल रहा है, बक्सा बोर्ड के ऊपर भी चल रहा है और बोर्ड भी चल रही है और नदी भी चल रही है, और तुम बाहर बैठे बताओ वेलोसिटी क्या है, बताओ बने चूहा पर खड़े हैं कि वेलोसिटी क्या बताएं। तो ये समझ लीजिए बहुत टेक्निकल तरीके से उसको हैंडल करना है। अभी आप फिलहाल तो हल्के फुल्के तरीके से इसको हंस खेल करके बड़ा मज़ा आ रहा है, ठीक है, ओके।